दोस्तों बात करें तो ये हैं मेरे पास यहां पे Realme 9 Pro Plus जो कि अभी यहां पे लॉंच होने वाल है और देखा तो Realme की तरफ से एक खलका से प्रो लेवल या फिर प्रो प्लस लेवल का यहां पर एक फोन है क्योंकि बात किया तो काफी सारी चीज़ें नहीं कर रहे हैं OIS वाला है, यहाँ पर camera डालके दे रहे है, पीछे के design में भी यहाँ पर change कर रहे है, साथ ही साथ बात की जातों, यहाँ पर out of the box Android 12 भी आपको देखने को लेगा, सबके बारे में बात करते हैं कि करके और एक खास बात बता दिने वालो, आज इस वीडियो में इसके software और प्लस में, वो है उसका Android 12, क्योंकि अभी भी काफी सारी companies 20 जार के नीचे अपने Android 11 पर फोकस कर रही है, लेकिन Realme ने Android 12 का शुरुआत कर रही है, वो भी अपनी किसी flagship phone से नहीं, एक beach के upper mid-range category के phone से, जहाँ पर दिखके लग रहे हैं काफी सही चीज हो सकती है, मैं बात यहाँ पर इंक्लूट किया है, जो की है यहाँ पर इसका अंडर display fingerprint scanner के अंदर heart rate monitoring system, देखा या तो यह experimental feature के अंदर आता है, लेकिन चीज काफी interest नहीं और काफ एचे तरीके से काम करती है, हाला कि अंदर optical fingerprint scanner है, यह उसी का ही यहाँ पर यूज करता है, और उसी का यूज कर लगा है, यहाँ पर जो यहाँ पर आपको इस phone में देखने को मल रहा है, थोड़ा से एक unique चीज जो रहती है, वो है यहाँ इसके साथी बात कर रहे है, तो यहाँ पर design of visual changes है, हाला कि यह Realme UI 3.0 पर based है, लेकिन शुरुवात में अगर आप देखेंगे तो Realme UI 2.0 को याद लाएगा, कुछ जादा major edition नहीं, बहुत ही छोटे छोटे edition से यहाँ पर किये गए है, वन आप दी एडिशन यहाँ पर यहाँ पर बैटर परस्नलाइजेशन के options देखने को मिल रहा है, इसी के साथी बात करें तो यहाँ पर आपको wallpaper थीमिंग का option देखने को मिलेगा, जैस इसा मतला भी रहाएगा कि system की theme यहाँ पर थोड़ी impact पढ़ जाएगी wallpaper के जो colors है, यह काफी हद तक गोगल का material यू आय था ना उससे थोड़ा inspired लगता है, लेकिन यह feature भी है यहाँ पर, इसके साथी जो नया always on display का feature है वो भी है यहाँ पर, जिसके अंदर आपको sketch pad, AOD या सबसे चीज काफी solid लगी, इसके साथ ही बात की जाए, तो यहाँ पर आपको camera UI के अंदर भी changes देखने को लगा है, देखा तो minor changes वग रहा है, लेकिन बात की जाए तो इस phone के अंदर camera भी काफी इच्छा दिया या, एक flagship level का sensor और OIS यह लोग provide कर रहे है, जो देखा तो अभ बात करें, तो यहाँ पर आपको flexible Windows 2.0 देखने को लगा है, जिसके अंदर आपको एक फ्लोटिंग विंडो के अंदर यहाँ पर निकाल सकते है, तो यह काफी इंटरसी चीज है, इसके साथ ही बात की जाए, तो Android 12 के privacy वाले जो features होते है, वो सब यहाँ पर, जिसकी बात करे privacy notification जो हो रहती है, जैसे कि जब भी हमें इसका camera microphone यूज करूँगा, तो यहाँ पर मेरे को green dot देखने को लाएगा, पता चल जाए है कि मेरा microphone या camera यूज हो रहा है, इसके साथ ही मैं देखा तो completely off कर सकता हूँ, camera और microphone को को कोई भी आप चाहा कर भी हमें मेरा camera microphone को यहाँ य अच्छा feature लगा, और इसके साथी approximate location sharing, यह feature भी है यहाँ पर, देखा जाए तो कोई भी आपको अगर आपको location प्रवाइट करें, तो आपको उसे accurate pinpoint location देनी के ज़रूरती, उसे आप एक approximate location दे सकते हैं, तो यह कुछ privacy related यहाँ पर feature है, इसके साथी बात की जाए, कुछ minor visual enhancements देखने को मिलेंगे, कुछ animations यहाँ पर change करेंगा हैं, और और फोन को थोड़ा से यादर smooth fast बनाएगा है, ताकि high refresh rate display के साथी तरीके से चल जाए, और इस चीज़ को यहाँ पर क्या गया है, AI smooth engine, इसके साथी battery के अंदर यहाँ पर special performance mode देखने को मिलेगा, जहाँ पर आपक कुछ changes करेंगे हैं, और इसके साथी camera में भी improvement किया है, और ओपर से यह लोग 5G भी हाँ प्रवाइड कर रहे हैं, अब देखते हैं, Realme वाले यहाँ पर, Realme 9 Pro Plus के साथ और क्या चीज़ां करते हैं, बाइदावे, आप लोग के सबार भी का opinion नहीं, यह बात मुझे नीचे comment ना मुला, वीडियो पॉसने आए, तो लाइक करो, चैनल को यह सब्स्प्रेब करो, थेंक पर कुड़ी तेखने के लिए, मैं आँस्ट वेंड में, गुद्बाइ!